okay let's find the roots for 2x square plus x minus 6 is equal to 0 सबसे पहले हम 6 की और 2 की multiplication करेंगे तो हमें मिल जाएगा 12 अब हमें 12 के ऐसे factors करने होंगे जिसको minus करके आपस में 1i विकाद हमारे पास x का coefficient 1 है so हमें मिल जाएगा 4 into 3 so 2x square plus हम x भी सकते हैं 4 minus 3 x minus 6 now 2x square plus हम x की multiplication दोनों जोगा कर देंगे तो हो जाएगा 4x minus 3x minus 6 now हम इनकी grouping कर देंगे अब यहां keep group में हमें common मिल जाएगा 2x तो अंदर हमारा बचेगा x plus 2 यहां हमें minus 3 common मिल जाएगा तो अंदर हमारा बचेगा x plus 2 हमें दोनों side x plus 2 common मिल गया तो हम x plus 2 कमन लेंगे, हमारा अंदर बिशेगा 2x minus 3 So, अब हम इनकी value निकार लेंगे So, x plus 2 equal to 0 करेंगे, तो x is equal to minus 2 आ जाएगा ऐसे ही 2x minus 3 equal to 0 करेंगे, तो 2x is equal to 3 and x is equal to 3 upon 2 तो यह हमारा पैसर है, minus 2 and 3 upon 2